हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकार किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रिपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो parts में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि total 3 stages होती हैं इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बाद करें तो Prelims में आपका Paper आता है Objective Paper इसके बाद Mains जो होता है वो आपका Subjective होता है Prelims में आपके दो Paper आते हैं GS का Paper, CSAT का Paper जो की Objective होता है इसके बाद जो Mains Paper होता है Mains में आपके काफी सारे exams होते हैं जी हां Optional Subject के Paper होते हैं आपके GS के Paper होते हैं आपके Qualifying Nature वाले Paper होते हैं Language Paper होते हैं इसके बाद आता है Interview आए एस Examination का Interview तो पूरे इंडिया में काफी ज़्यादा Famous है कितना Tough माना जाता है Personality, Development, Classes इसके लिए बहुत ज़्यादा सरूरी है Students के लिए और इसे के साथ इसके Paper में Negative Marking भी होती है तो Please, Answers गलत मत कीजिए गलत Answer डिक मत कीजिए अगर आप Question में बिलकुल Sure है तब ही उस Question को आप चौर्ण कीजिए उस Question को Attempt कीजिए Otherwise, Negative Marking से 0.1 Negative Marking से भी आपके Ranking में काफी असर पड़ जाता है लखो रांकिंग में असर पड़ता है तो इस चीज़ का प्लीज ख्यां दीजिए Negative Marking में बिलकुल मत पड़ी तो दोस्तो आज हम आपके लिए लेकर के आगए है हाइद्राबाद की Information देकर हाइद्राबाद में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services की Preparations कर रहे हैं और बहुत दूर दूर से बच्चे यहाँ पर आते हैं UPSC Civil Services की Preparations करने के लिए और उन ही लोगों के लिए आज हम ये वीडियो लेकर के आई हैं तो उन लोगों के लिए इस वीडियो को हमने बहुत जादा महनत से बनाया है इस वीडियो को लास तक सरूर देखिए क्योंकि ये कुछ मिनट आपको बहुत जादा हेल्प कर सकते हैं अपने Preparations के लिए अपने Preparation को किस वे में आगे बढ़ाना है उसके लिए तो चलिए बढ़ते हैं आगे तो आज मैं आपके लिए एक वीडियो लेकर के आई हूँ इससे पहले औरड़ी हम एक वीडियो अप्रूड कर चुके हैं जहां हमने हर टॉप कोचिंग इंस्ट्यूट के बारे में जाना है हर इंस्ट्यूट की रैंकिंग वाइस हमने आपको इंफोर्मेशन दी है जहां एक शॉटकट इंफोर्मेशन भी दी है सबके contact details भी दिये हैं address भी दिये हैं तो उस video का link नीचे description box में मौझूद है आप उन्हें visit कर सकते हैं और इसी के साथ आप यहां पर भी list देख सकते हैं कि कौन सी rank पर कौन सा institute सबसे जादा अच्छा है preparation करने के लिए अब इसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूंगी individual हर coaching institute की information भी हमने आपको दी है in detail जहां हमने जाना है हर institute के बारे में तो वो भी आप हमारे चैनल पर जाते करके visit कर सकते हैं हर institute के बारे में दोस्तों आज हम बात करेंगे वाली रामेश्वर्स IAS institute की वाली रामेश्वर IAS institute पूरे के पूरे हाइदरबाद में rank number 4 पर आता है UPSC civil services की preparations के लिए इनके features की बात करें तो इनके features आपके सामने screen पर मौचूथ है सबसे पहले बात करेंगे इसका studies material जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा बहुत ही ज़्यादा unique है इनके study material के basis पर आपकी preparations चलती है study material में आपको proper notes मिलते हैं printed notes मिलते हैं और इनकी जो faculties हैं वो बहुत ही ज़्यादा result oriented और supportive है यानि आपको वो कुछ इस वे में पढ़ाते हैं कि आपका exam ज़रूर qualified हो आपको पढ़ाने के लिए वो इतना ज़्यादा महनत करते हैं इतनी ज़्यादा dedication के साथ आपको पढ़ाते हैं साथ के साथ वो बहुत ही ज़्यादा experts है यानि उनको subject की इतनी भी knowledge है कि आपको कोई भी doubt है तो वो तुरंक मिंटों में आपके ये doubt solve करेंगे ही करेंगे इसके बाद इसके infrastructure की बात करें तो infrastructure में इनके classrooms बहुत ज़्यादा spacious हैं batch size इनका काफी छूटा है ताकि कम से कम बच्चों को ये अच्छे से समझा सके पढ़ा सके individual attention दे सके बच्चों के उपर इसके अलावा ये spacious classroom के साथ साथ आपको library facility ही provide करते हैं यानि कि जहां आप बैठ करके बहुत ही अच्छे और positive environment में शान्ती से बढ़ाई कर सकते हैं preparation कर सकते हैं और अपनी एक team बना सकते हैं जहां proper competition प्रिएट हो सकता है ताकि आपको proper guidance मेरे आपके साथ जो students preparations कर रहे हैं आपको पता लगे कि दूसरे बच्चे भी किस तरीके से preparations कर रहे हैं जिससे आपको अपनी preparation करने के लिए बहुत ही ज्यादा help मिलेगी तो आप समझ सकते हैं ये institute इतना ज़्यादा अच्छा है इनका बहुत जादा अच्छा है कई सारे बच्चे इस institute से पढ़ करके exam qualified करते हैं तो इनकी details आपके सामने स्क्रीन पर वाजूद हैं आप इन्हें visit कर सकते हैं इन्हें contact कर सकते हैं और और ज्यादा details के लिए आप हमारे page को भी visit कर सकते हैं हमारे page का link नीचे description box में लौच है तो thank you so much दोस्तों हमारी वीडियो देखने के लिए हमारी वीडियो को please please like कीजिए share कीजिए हमारे चानल को subscribe कीजिए और bell बटन को प्रेस करना आप बिलकुल मत भूलिए क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये वीडियो लेकर क्या आती है मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में जहां हम बात करेंगे एक नई location की एक नई वीडियो की एक नई information के साथ हम मिलेंगे तब तक के लिए अपने बात करेंगे